तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ मुंह में घुल जाने वाली मिठाई की रेसिपी, जो कि देखने से देख पता चल रहा होगा कितनी सॉफ्ट मिठाई बनके तैयार हो गई है। तो दोस्तों, आज कम खर्चे में कम सामान में हम बना कर तैयार करेंगे मिठाई, जो कि दोस्तों आप लोग को बहुत पसंद आने वाली है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने ले लिया है बर्तन, उस पर डाल देंगे हम आधी कटोरी चीनी। तो हमने ज़्यादा मीठा नहीं बनाना दोस्तों, हमने आधी कटोरी चीनी लिया है, इससे बिल्कुल परफेक्ट मिठाई बनके तैयार होगी। और उसी कटोरी से एक कटोरी ले लेंगे पानी। तो देखिए दोस्तों, हमने छोटा कटोरी ही लिया है। अब इसको हम रख देंगे पतीले को गैस पे। तो चलिए बर्तन को रखते हैं गैस पे और चीनी को हम बढ़िया से मेल्ट होने तक चलाते रहेंगे इसी तरीके से। ये देखिए, जब चीनी हमारा बिल्कुल से मेल्ट हो जाएगा तब इस पर हम डाल देंगे। तो देखिए दोस्तों, चीनी हमारा बढ़िया से मेल्ट हो गया है, देख सकते हैं पानी में आ गया है उबाल। तो हमें कोई चाशनी उशनी नहीं बनानी है दोस्तों। हम इसमें डाल देंगे पहले तो food कलर। तो हमने ये ऑरेंज कलर का ले लिया है food कलर। इसको हम थोड़ा सा डालेंगे पानी के अंदर ताकि कलर बहुत बढ़िया आता है दोस्तों इससे। तो देखिए हमने डाल दिया है। अब हम इसको पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। सिर्फ थोड़ी सी चिपचिपी से हमें इस पानी को पकाना है बढ़िया से, कोई चाशनी तार और वाला हमें नहीं बनाना है दोस्तों। तो देखिए बढ़िया से चीनी भी घुल गया है, बढ़िया से पक भी गया है दोस्तों, हल्की सी चिपचिपी हो गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे दोस्तों और हम इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो जी हाँ दोस्तों, हमें बिल्कुल से ठंडा कर लेना है इस चाशनी को, आप जो भी बोले इसको हम ठंडा कर लेंगे बिल्कुल से। तो चलिए चलते हैं आगे, करते हैं तैयारी। इसको रखते हैं साइड में। तो हमने ले लिया है दोस्तों, देखिए ब्रेड, हमने चार स्लाइस ब्रेड के ले लिए हैं, नॉर्मल ब्रेड है दोस्तों। तो अब इसको क्या करेंगे, इसके साइड के जो ब्राउन पार्ट है ना, इसको हम कट कर देंगे। तो जी हाँ दोस्तों, अगर आपको वीडियो आज का पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में जरूर बताइएगा कैसी लगी आज की हमारी मिठाई की रेसिपी। तो ये देखिए दोस्तों, इसी तरीके से हम ब्राउन पार्ट को कट कर लेंगे। तो आप टेंशन मत लीजिए, ब्राउन पार्ट आपका वेस्ट नहीं जाएगा, इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे इसी रेसिपी में। तो देखिए हमने हटा दिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे ब्रेड को। तो जी हाँ दोस्तों, ये रेसिपी बहुत जल्दी बनती है और कम समय में बनके तैयार होती है कि आप झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे ब्रेड के स्लाइस को कट कर लेंगे दोस्तों। आप चाहे तो थोड़ा बड़ा स्लाइस कट कर सकते हैं, मैंने देखिए छोटे छोटे पीसेस में कट किए हैं। तो ये देखिए हमने सारे ब्रेड को इस तरीके से कट कर लिए हैं स्क्वायर साइज में दोस्तों। तो अब इसी तरीके से हमें कट कर लेना है सारा। देखिए अब जो हमने ब्राउन पार्ट को निकाल के रखा था दोस्तों, इसको भी हम ग्राइंड जार में बढ़िया से इसका पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए चलते हैं आगे की तैयारी करते हैं। तो हमने एक चम्मच ले लिया है फ्रेश मलाई है दोस्तों, जो दूध हम पकाते हैं उसमें मलाई आती है, तो उसी मलाई को हमने लिया है और इसमें डाल देंगे आधी कटोरी मिल्क पाउडर।
अगर आप चाहें तो दोस्तों मिल्क पाउडर की जगह सिर्फ मलाई से ही बना सकते हैं। थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हम नारियल का पाउडर और इन तीनों तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप इसको बढ़िया से मिक्स करते समय थोड़ा सा भी सूखा लगे तो आप इसमें ठंडा दूध डाल सकते हैं दोस्तों, गर्म दूध मत डालिएगा। याद रखिएगा इसमें ठंडा दूध डाल के इस तरीके से बढ़िया आप देखिए बना लीजिएगा, कितना बढ़िया से हमारा मावा जैसे बनके तैयार हो गया है। तो चलिए इसको रखेंगे साइड में, ले लेंगे ब्रेड को। तो देखिए दोस्तों हमने ब्रेड को ले लिया है, इसके ऊपर हम इस मलाई के पेस्ट को बढ़िया से लगा देंगे। देखिए इस तरीके से चारों तरफ से लगाएंगे दोस्तों और इसको ऊपर फिर हम एक स्लाइस रख देंगे। देखिए इस तरीके से, और फिर दूसरे स्लाइस में भी हम इस मलाई को लगा लेंगे बढ़िया से। देखिए बहुत बढ़िया टेस्ट आता है दोस्तों, एक बार बनाएंगे ना तो आप इसको बार बार बनाने का मन करेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया से हमने दूसरे स्लाइस में भी लगा लिया है और हम तीसरा ब्रेड का स्लाइस भी रख देंगे इसके ऊपर। तो जी हाँ दोस्तों, हम तीन लेयर की देखिए मिठाई बना रहे हैं। देखिए इस तरीके से हमें बना के रखना है। तो हमने देखिए फर्स्ट मिठाई बना लिया है, अब चलिए दूसरी मिठाई भी बना लेते हैं। इसी तरीके से हम दूसरे ब्रेड में भी मलाई को लगा लेंगे अच्छा से। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और आप कहाँ से हमारे वीडियो को देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो देखिए हमने दूसरे स्लाइस में भी इसी तरीके से लगा लिया है दोस्तों और इसी तरीके से हम सारे मिठाई को बना लेंगे। पहले देखिए तीन स्लाइस के ब्रेड को हमने ज्वाइंट कर लिया है एक साथ। तो इसी तरीके से देखिए दोस्तों हमने सारे मिठाई को बना लिया है। देख सकते हैं आप कितनी परफेक्ट मिठाई बनके तैयार हुई है। तो चलिए इसमें और भी बढ़िया से कलर भरते हैं और स्वाद भरते हैं। तो चलिए चलते हैं। हमने ले लिया है चाशनी दोस्तों, दोस्तों देख सकते हैं आप लोग। और इस चाशनी में क्या करना है, हमको इस मिठाई को डिप करना है बढ़िया से। ये देखिए चारों तरफ से अच्छे से डिप करते हुए हमें इसको रखना नहीं है और याद रखना है चाशनी बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए। और फिर हल्का सा प्रेस करते हुए इसकी सारी चाशनी हम निकाल देंगे बाहर। ये देखिए इस तरीके से ब्रेड से, ताकि इसमें चाशनी ज़्यादा अंदर ना रहे। तो इस तरीके से हमें बनाना है दोस्तों इस मिठाई को। देख सकते हैं दूसरी स्लाइस को भी हम इसी तरीके से डिप करेंगे। ये देखिए चारों तरफ से बढ़िया से, ताकि ब्रेड के अंदर इस सिरे का सिरा चला जाए और बढ़िया कलर भी आ जाए और मीठापन भी आ जाएगा दोस्तों। आप चाहे तो बिना इसके कलर के भी इस तरीके से भी खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा आता है। तो इसी तरीके से हम सारे मिठाई को बना के रख लेंगे दोस्तों। ये देखिए बढ़िया से हमारी परफेक्ट मिठाई बन गई है। अभी इसमें हमें और भी कुछ करना है दोस्तों, जिससे हमारी बर्फी और भी ज़्यादा सुंदर दिखेगी। तो देखिए दोस्तों चलिए हमने जो ये ब्रेड का पाउडर बना के रखा था ना, इसके अंदर हम डाल देंगे एक चम्मच नारियल का पाउडर और इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे।
इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे दोस्तों। मिलाने के बाद इसको बढ़िया से हम क्या करेंगे, इस मिठाई को इसके ऊपर बढ़िया से लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से, ताकि मिठाई के ऊपर ये ब्रेड क्रम और ये नारियल का पाउडर लगेगा ना, बहुत सुंदर लगेगा दोस्तों। देखिए देखने में बहुत सुंदर लग रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इसको बनाने में जितना कम समय लगता है, कम समय लगा है दोस्तों, खाने में उससे भी ज़्यादा कम समय लगेगा, क्योंकि बहुत जल्दी मिठाई ख़त्म होने वाली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होती है। तो देखिए हम इसी तरीके से सारे मिठाई के ऊपर कोटिंग कर लेंगे बढ़िया से दोस्तों। इससे हमारी मिठाई बहुत ज़्यादा सुंदर दिखती है। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सुंदर दिख रही है और टेस्टी तो इतनी है कि पूछिए नहीं, और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है दोस्तों। इसके ऊपर आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, लगा सकते हैं, जो बहुत सुंदर लगेगा। तो चलिए आपको कट करके भी दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट हमारी बर्फी बनके तैयार हुई है, वो भी कम ही समय में कम सामानों से भी बनके तैयार हुई है। कुछ ज़्यादा इसमें सामान भी नहीं लगा है दोस्तों, बहुत टेस्टी बनके तैयार हुई है। तो ये देखिए, बनाइए और खाइए इस दिवाली पे आप इसको ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, बहुत टेस्टी आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आता है आज का तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल पर जाइए प्लीज़। जब वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो देखिए हमारी परफेक्ट मिठाई बनके तैयार हो गई है दोस्तों। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.